जय हिंद प्यारे साथियों, स्वागत है आप सभी का UTKARSH ACADEMY KHILCHIPUR के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म में। प्यारे साथियों, इस वीडियो में हम लोग mp police constable exam 2023 के लिए मैथ के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। प्यारे साथियों, इस प्रकार के वीडियो का आज हमारा सातवां पार्ट है। इससे पहले छह पार्ट हमारे कंप्लीट हो चुके हैं। बाकी पार्ट यदि आप लोगों ने नहीं देखे तो प्लेलिस्ट आप लोगों को मिल जाएगी, जहां जाकर बाकी के पार्ट भी आप देख सकते हैं। इस क्लास का पीडीएफ आप हमारे telegram से डाउनलोड कर सकते हैं। telegram का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। एक भी क्वेश्चन को बिना स्किप किए पूरे वीडियो को ध्यानपूर्वक वॉच करना है। आपकी आने वाली एग्जाम में इसी प्रकार के क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे। आज का पहला क्वेश्चन है हमारे पास, रवि के स्टैंप संग्रह में दो बटे सात भारतीय स्टैंप हैं और शेष विदेशी स्टैंप हैं। भारतीय स्टैंप का विदेशी स्टैंप से क्या अनुपात है? तो यहाँ पर जब यहाँ पर लिखा टू बाई सेवन, तो दो बटे सात का मतलब ये हुआ कुल स्टैंप की संख्या अगर बात करें तो ये बटे वाला नंबर आपको मानना है। कुल स्टैंप यहाँ पर सेवन के यूनिट में है। अब यहाँ पर बोला गया कि ये जो ऊपर वाला मान है ये भारतीय स्टैंप हो जाएगा, तो यहाँ पर भारतीय स्टैंप का अनुपात जो बनेगा दो रेशो बनेगा और विदेशी स्टैंप का जो अनुपात बनेगा वो कितना बनेगा? अगर सात टोटल स्टैंप की संख्या है जिनमें दो स्टैंप भारतीय हैं, सात में से दो को घटाना कितना बचा? पांच। पांच यूनिट स्टैंप विदेशी स्टैंप है, इसलिए भारतीय और विदेशी स्टैंप की संख्या का जो अनुपात बनेगा दो रेशो पांच बनेगा। ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल राइट आंसर इसका हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर दो हमारे पास है, हम माइनस एक बटे पांच को किस संख्या से गुणा करें जिससे गुणनफल नौ बटे पच्चीस प्राप्त हो जाए। तो प्यारे साथियों, किस संख्या से गुणा करें तो माना कि वो संख्या x है। अब x का गुणा किससे करने की बात कर रहा है क्वेश्चन, माइनस के एक बटे पांच से, तो बराबर में जो उत्तर आएगा उसके बारे में बोला कि नौ बटे पच्चीस उत्तर के रूप में प्राप्त होगा। तो यहां से हम अगर x का वैल्यू लाएंगे तो हमारे पास वो संख्या प्राप्त हो जाएगी। तो नौ बटे पच्चीस की साइड हम लोग माइनस का एक बटे पांच लाएंगे तो यहाँ माइनस का पांच बटे एक ये उलट जाएगा और यहाँ पर x का मान लाने के लिए पांच से पच्चीस को काटेंगे, पांच बार कटेगा और ये माइनस का गुणा नौ से होगा तो माइनस का नौ बटे और बटे में कितना जाएगा पांच, तो माइनस का नौ बटे पांच इस क्वेश्चन का बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही जवाब है, मतलब यहाँ पर सी वाले में आपको दिया गया है।
क्वेश्चन नंबर तीन है हमारे पास, एक व्यक्ति एक वस्तु को 550 रुपए में बेचता है जिससे वह क्रय मूल्य का एक बटे दस लाभ प्राप्त करता है, इसका लाभ प्रतिशत कितना है। तो यहाँ पर क्वेश्चन में जो फ्रैक्शन दिया एक बटे दस, इसी से हमारा सारा काम हो जाएगा। सबसे पहले आप क्रय मूल्य का अनुपात बनाओ, तो क्रय मूल्य का अनुपात बटे वाला होगा क्योंकि जो लाभ प्राप्त हुआ एक बटे दस ये क्रय मूल्य पर प्राप्त होता है, और ऊपर वाला मान यानी कि जो एक अनुपात है ये लाभ का अनुपात बनेगा और लाभ का अनुपात यहाँ पर एक अनुपात बनेगा। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, क्वेश्चन में पूछा लाभ प्रतिशत बताओ, तो लाभ प्रतिशत का जो फॉर्मूला होता है आप सभी जानते होंगे कि लाभ बटे में क्रय मूल्य और गुणा में सौ करेंगे तो लाभ प्रतिशत आ जाएगा। तो प्रॉफिट परसेंट बराबर लाभ, लाभ का अनुपात एक है बटे में क्रय मूल्य दस हो जाएगा और गुणा में सौ करेंगे तो जीरो से जीरो कैंसिल आउट होकर टेन परसेंट का लाभ आ जाएगा। ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर चार हमारे पास है, एक धनराशि दस प्रतिशत वार्षिक चक्रवृद्धि ब्याज की दर पर दो वर्ष की अवधि में तीन सौ पंद्रह रुपए हो जाती है। उसी धनराशि पर समान ब्याज दर पर व समान अवधि के लिए साधारण ब्याज क्या होगा। तो इस क्वेश्चन को करने के लिए जो हमें दस प्रतिशत दर दिया इसका फ्रैक्शन बना लो, और फ्रैक्शन बनाने के लिए दस बटे सौ करेंगे, जीरो से जीरो कट जाएगा तो फ्रैक्शन एक बटे दस बनेगा। और दस ये मूलधन का अनुपात है, ऊपर में चक्रवृद्धि ब्याज का अनुपात एक है और चक्रवृद्धि ब्याज हमेशा मूलधन पे लगता है। दस पर एक ब्याज लगेगा तो ग्यारह बटे दस हो जाएगा। और इस, ये दो वर्ष समय दिया, दो बार इसका मल्टीप्लिकेशन कर लो, ग्यारह गुणा ग्यारह करोगे एक सौ इक्कीस बटे में आ जाएगा सौ। तो नीचे वाला मूलधन का अनुपात बनेगा, ऊपर वाला जो मान बनेगा ये मिश्र धन का अनुपात बनेगा। तो सी आई यानी चक्रवृद्धि ब्याज का अनुपात कितना होगा, तो एक सौ इक्कीस में से सौ को घटाएंगे तो हमारे पास इक्कीस रेशो, इक्कीस रेशो चक्रवृद्धि ब्याज का अनुपात बनेगा। और क्वेश्चन में इक्कीस रेशो का मान तीन सौ पंद्रह हमें दिया गया। यहाँ से क्या करो, एक रेशो का मान लाओ, तीन सौ पंद्रह में इक्कीस का भाग लगाना तो सात या इक्कीस, सात चौकू अट्ठाईस और सात पंजे पैंतीस, और तीन से पैंतालीस को काटेंगे तो पंद्रह बार कट हो जाएगा। तो यहाँ से हम क्या करेंगे, मूलधन निकाल लेंगे। मूलधन का अनुपात सौ था तो एक रेशो का मान जो पंद्रह आया इसका गुणा सौ से करेंगे तो पंद्रह सौ रुपये यहाँ पर मूलधन बन जाएगा। क्वेश्चन में पूछा कि साधारण ब्याज बताओ, और साधारण ब्याज लाने के लिए मूलधन गुणा दर गुणा समय और बटे में करेंगे हम लोग सौ। तो साधारण ब्याज हमें निकालना है, साधारण ब्याज मूलधन हम लोग लेकर आ चुका है कितने यहाँ पर पंद्रह सौ गुणा दर, क्वेश्चन में बोला कि दस प्रतिशत ही मानना है और समय दो साल ही लेना है और बटे में सौ। तो साधारण ब्याज हमारे पास पंद्रह दूनी तीस यानी तीन सौ रुपये साधारण ब्याज निकल के आ जाएगा। ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा।
क्वेश्चन नंबर पांच और आईएमपी क्वेश्चन है, मेरी आयु 12 वर्ष के बाद उस आयु की तीन गुनी हो जाएगी जितनी चार साल पहले थी, मेरी वर्तमान आयु बताओ। तो आपको क्या करना है यहाँ पर समझना है, 12 साल बाद आयु उस आयु की तीन गुनी हो जाएगी जितनी चार साल पूर्व थी। तो आप यहाँ पर क्या करो, चार वर्ष पहले की एज मान लो, चार वर्ष पहले जो आयु थी मान लिया जाए कि एक्स वर्ष थी, तो वर्तमान आयु लाने के लिए क्या करना पड़ेगा, एक्स में हमें चार जोड़ना पड़ेगा। ये वर्तमान आयु आ गई। अब क्वेश्चन ने बोला कि 12 साल बाद आयु कितनी हो जाएगी, तो 12 साल बाद का क्या करो, x प्लस चार वर्तमान आयु है और इसमें 12 जोड़ेंगे तो हमारे पास 12 वर्ष बाद की आयु आ जाएगी। तो यहाँ पर 12 वर्ष बाद आयु कितनी हो जाएगी, x प्लस बारह चार सोलह। अब क्वेश्चन ने ये बोला कि 12 साल बाद आयु उस आयु की तीन गुनी हो जाएगी जितनी चार साल पहले थी। चार साल पहले आयु x थी तो तीन गुनी हो जाएगी तो तीन एक्स, तीन एक्स आयु हो जाएगी हमारे पास, कब हो जाएगी ये 12 साल बाद। तो जो x प्लस सोलह दिया ये भी 12 साल बाद का है और यहाँ पर तीन एक्स भी 12 साल बाद की आयु है, तो ये दोनों आपस में बराबर हो जाएंगे। अब क्या करो, तीन एक्स और प्लस का वन एक्स इधर माइनस हो जाएगा और बराबर में सोलह रह जाएगा, तो यहाँ पर दो एक्स बचेगा और यहाँ पर सोलह। यहाँ से हम एक्स का वैल्यू लाएंगे, गुणा का दो इधर भाग में जाकर इस सोलह को काटेगा आठ बार, तो एक्स का वैल्यू आठ वर्ष आ चुका है। क्वेश्चन में बोला मेरी वर्तमान आयु बताओ, तो वर्तमान आयु बताने के लिए जो x का मान है यहाँ वर्तमान वाली मानी गई एज में रख दो, तो x की जगह आप लिखोगे कितना, आठ प्लस चार, तो बारह वर्ष मेरी वर्तमान आयु आ जाएगी। ऑप्शन नंबर बी सही जवाब है। क्वेश्चन नंबर छह और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, मैं अपनी यात्रा का तीन बटे चार भाग चलने पर पाता हूं कि मैंने सोलह किलोमीटर चल लिया है, अभी मुझे कितनी और यात्रा करनी है। तो यहाँ पर क्या करो आप, कुल यात्रा जो है याद रखना इस फ्रैक्शन में नीचे वाला मान है चार, चार के अनुपात में कुल आ, कुल यात्राएं, जिसमें से चली गई यात्रा कितनी है तीन अनुपात, और तीन अनुपात का मान क्वेश्चन में दिया कि सोलह किलोमीटर में चल लिया, एक अनुपात का मान लाओ, सोलह में तीन का भाग देंगे। अब क्वेश्चन ने बोला मुझे कितनी और यात्रा करनी है, तो जब चार अनुपात टोटल यात्रा का मान था, तीन अनुपात अगर वो चल लिया तो बची हुई यात्रा कितने अनुपात बची, एक अनुपात, और एक अनुपात का मान क्वेश्चन में आ चुका है सोलह बटे तीन। तो यहाँ पर क्वेश्चन में हमारे पास सोलह बटे तीन सही आंसर हो जाएगा। तीन का भाग सोलह में लगाएंगे, तीन पंच पंद्रह, एक बचा और बटे में तीन लिखेंगे तो पांच सही एक बटे तीन किलोमीटर की यात्रा और अभी मुझे करनी है। ऑप्शन नंबर यहाँ पर ए वाला करेक्ट आंसर हो जाएगा।
क्वेश्चन नंबर सात की यदि बात की जाए, यदि y प्लस फोर्टी सेवन का मान क्वेश्चन में दिया छप्पन, तो क्वेश्चन में पूछा कि y प्लस तैतीस का मान बताओ। तो y का मान लाने के लिए प्लस का सैतालीस इधर लाएंगे, छप्पन साइड, तो ये माइनस का सैतालीस हो जाएगा। और y का मान लाने के लिए सोलह में से सात जाएगा तो नौ बचेगा, और ये चार में चार गया तो कितना आ जाएगा, जीरो। तो y का मान हमारे पास नौ बचेगा। क्वेश्चन में पूछा गया कि y प्लस तैतीस का मान बताओ, तो y का वैल्यू नौ है और प्लस इसमें तैतीस और जोड़ देंगे तो y प्लस तैतीस का मान हमारे पास निकल के आ जाएगा। नौ तीन बारह के दो, तीन में एक जोड़ा चार, बयालीस इस क्वेश्चन का सही जवाब है। Option number D correct answer हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर आठ हमारे पास है, हरीश एक पुस्तक को पच्चीस रुपये में बेचता है और पच्चीस प्रतिशत का लाभ प्राप्त करता है। पुस्तक का क्रय मूल्य क्या है जिस पर उसने पुस्तक को खरीदा था? तो आप इस पुस्तक का क्रय मूल्य प्रतिशत में मान लो सौ प्रतिशत। क्वेश्चन में बोला पच्चीस प्रतिशत लाभ पर बेचा गया तो सौ प्रतिशत पर पच्चीस प्रतिशत लाभ कमाया, तो पच्चीस प्रतिशत और जुड़ेगा सौ प्रतिशत में, तो विक्रय मूल्य हमारे पास एक सौ पच्चीस प्रतिशत आ जाएगा। और इस एक सौ पच्चीस प्रतिशत का मान क्वेश्चन में पच्चीस रुपए दिया है। क्या करो, एक प्रतिशत का मान लाओ, तो एक प्रतिशत का मान लाने के लिए पच्चीस में एक सौ पच्चीस का भाग लगाओ। अब यहाँ पर क्वेश्चन ने बोला इसका क्रय मूल्य बताओ, और क्रय मूल्य का मान सौ प्रतिशत है, तो एक प्रतिशत का मान हमारे पास आ चुका है पच्चीस बटे एक सौ पच्चीस। अगर इसका गुणा हम सौ से करेंगे तो हमारे पास सौ प्रतिशत का मान आ जाएगा और यही वस्तु का क्रय मूल्य होगा। पच्चीस पंजे एक सौ पच्चीस होता है, पांच से काटेंगे सौ को तो बीस बार कट जाएगा, यानी इस पुस्तक का क्रय मूल्य जो होगा बीस रुपए होगा। ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। Question number nine, very most important question. एक संख्या के अभाज्य गुणनखंड हमें दिए हैं, इसे किस संख्या से गुणा किया जाए कि यह पूर्ण घन बन जाए। प्यारे साथियों, जब कभी भी किसी संख्या को पूर्ण घन बनाने हैं तो जो उसके अभाज्य गुणनखंड होते हैं वो तीन तीन के जोड़े में होना चाहिए। तो ये जो अभाज्य गुणनखंड दिखाई दे रहा है इनके तीन तीन के जोड़े बनाओ। तो यहाँ पर दो के तो तीन तीन के जोड़े बन चुके हैं। अब यहाँ पर देखो तीन गुणा तीन लिखा है, तीन का जोड़ा बनाने के लिए एक तीन का और गुणा करना पड़ेगा। इसी प्रकार पांच गुणा पांच लिखा है, पांच तीन का एक पेयर बनाना है तो यहाँ पर एक पांच की और कमी है। इस प्रकार सात गुणा सात लिखा है, तीन का जोड़ा बनाने के लिए एक सात का गुणा और चाहिए। इस प्रकार इस पूरी संख्या में कितने का गुणा करना पड़ेगा, सात गुणा पांच गुणा तीन, साते पंज पैंतीस होता है और पैंतीस का गुणा तीन से करेंगे तो सही जवाब आ जाएगा। तीन पंज पंद्रह, तीन त्रिया नौ और एक दस, एक सौ पांच का गुणा इस पूरी संख्या में करना पड़ेगा। ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा।
क्वेश्चन नंबर 10 है हमारे पास, निम्नलिखित में से कौन 16 सही सात बटे आठ से अधिक बड़ा है? तो इसे करने के लिए चार ऑप्शन भी दिए। जो 16 सही सात बटे आठ से बड़ा है वो हमारा आंसर होगा। तो ये जो 16 सही सात बटे आठ दिया इसे दशमलव में कन्वर्ट करेंगे। तो क्या करो, डायरेक्ट 16 के बाद दशमलव लगाएंगे जिससे ये 7 का 70 हो जाएगा। अब 70 में 8 का भाग लगाओ, आठ अटैया चौसठ होता है, 8 बार भाग जाएगा और 70 में से 64 चला जाएगा तो 4 हमारे पास, 6 हमारे पास बचेगा। दशमलव लगाए तो 6 का 60 हो जाएगा, 60 में हम 8 का भाग लगाएंगे तो आठ छंग अड़तालीस, आठू सातू छप्पन, सात बार भाग जाएगा और 7 बार भाग जाएगा यहाँ पर। तो यहाँ पर मैं आपको बता दूं कितना बचेगा, 4 और बचेगा। अब दशमलव लगाए तो 40 हो जाएगा और आठ पंच चालीस, यानी कि आप लोगों से क्वेश्चन में ये पूछा कि सोलह दशमलव आठ सौ पिचहत्तर से बड़ा कौन है, तो सोलह दशमलव आठ सौ पिचहत्तर से बड़ा हमें दिखाई दे रहा है सोलह दशमलव आठ सौ नब्बे। ऑप्शन नंबर 20 का करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो प्यारे साथियों ये थे वेरी मोस्ट और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन। यकीन मानिएगा इसी प्रकार के क्वेश्चन आपको एग्जाम के अंदर भी देखने को मिलेंगे। प्रतिदिन इस सीरीज को जरूर देखा करें और वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें और ज्यादा से ज्यादा दोस्तों तक इस वीडियो को शेयर करें। चैनल पर यदि आप पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे आपको सभी वीडियो का नोटिफिकेशन तुरंत मिल पाएगा। मिलेंगे नेक्स्ट पार्ट में, पढ़ते रहिएगा। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।